चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं ना। तो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है फॉर एनी टू सेट्स, पढ़ लेते हैं ना क्वेश्चन को। तो ये दिया हुआ है फॉर एनी टू सेट्स, दो सेट दिए हुए हैं ए और बी, और उन दो सेट्स के लिए हमें प्रूव करना है अगर A union B A intersection B के बराबर है तो प्रूव कर दीजिए कि ए बी के बराबर होगा। अगर A union B A intersection B के बराबर है तो ये बता दीजिए कि ये बात ये इंप्लाई करती है कि ए बी के बराबर है, और अगर ए बी के बराबर है तो ये बात ये इंप्लाई करती है कि A union B A intersection B के बराबर होगा। यानी कि सवाल ये कह रहा है कि सुनना ध्यान से कि अगर दो सेट दिए हुए हैं, एक ए यूनियन बी एक इंटरसेक्शन बी, अगर A union B A intersection B के बराबर है तो ये बता दीजिए कि ऐसा तब होगा जब ए बी के बराबर होगा, और जब ए बी के बराबर है तो ये बता दीजिए कि ए यूनियन बी करें या ए इंटरसेक्शन बी करें तो वो बात बराबर होगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं ना। पहले मान के चलते हैं कि ए बी के बराबर है और ये प्रूफ करके दिखा देते हैं कि अगर ए बी के बराबर है तो ये बराबर होगा, और अगली बार इसे लेट कर लेंगे कि ये इसके बराबर है, और जब ये इसके बराबर है तो ये प्रूफ कर देंगे कि ए बी के बराबर होगा। ठीक है, तो पहले मानते हैं let A is equals to B, मान के चलते हैं कि ए बी के बराबर है। ठीक है, अब अगर ए बी के बराबर है, ठीक है, ए और बी एक ही बात है, एक ही बात है ना, बिल्कुल बराबर सेट है, तो ए का यूनियन अगर बी के साथ करूंगा, ठीक है, तो क्या आएगा, वापस से ए ही आ जाएगा। भाई ए का यूनियन मैं एक ऐसे सेट के साथ कर रहा हूं जो खुद ए है, तो ए यूनियन ए मेरे में मैं ही जुड़ूंगा तो क्या आऊंगा, मैं ही आऊंगा। ठीक है जी, चलिए अब ए इंटरसेक्शन ए करते हैं, तो ए इंटरसेक्शन ए का मतलब हो गया ए में, माफ कीजिएगा, ए इंटरसेक्शन बी करते हैं, एक बार ए का इंटरसेक्शन बी के साथ करते हैं। अच्छा, बी असल में क्या है, ए ही है, तो ए का जब आप बी के साथ इंटरसेक्शन करेंगे तो ए में और बी में क्या कॉमन है, अच्छा बी वापस से ए ही है, तो ए में और ए में क्या कॉमन है, ए ही कॉमन है। ठीक है, तो let it be equation number one and it be equation number two from first and second. A बराबर है इसके और ए बराबर है इसके, तो यहां से साफ साफ पता लग गया ए यूनियन बी बराबर है ए इंटरसेक्शन बी के। ठीक है, तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड ये बात हमारी निकल के आगे दिस इंप्लाइज। ठीक, तो अगर ए बी के बराबर है तो ये बात तो हमने बता दी कि ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी कैसे होंगे, बराबर होंगे। ठीक है, चलिए अब इसका दूसरी, दूसरी बात कर लेते हैं ना, दूसरी बात कर लेते हैं। ठीक, आप यहां लिख दीजिएगा from first and second this implies. ठीक, चलिए अच्छा, लेट ए यूनियन बी बराबर है ए इंटरसेक्शन बी के। अब आप मान लीजिए ये बराबर है इसके, तो आपको ये बात प्रूव करके दिखानी कि ए बराबर है बी के। अच्छा, A union B A intersection B के बराबर है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो मान लीजिए, मान लीजिए कोई एलिमेंट है एक्स नाम का कोई एलिमेंट है, वो मान लीजिए सेट ए से बिलोंग करता है। एक्स जो है वो कोई भी एलिमेंट है, सुनना ध्यान से, एक्स जो है वो कोई भी एलिमेंट है किसका, सेट ए का। सेट ए का कोई भी एलिमेंट एक्स के रूप लिए बैठा है, तो मैंने मान लिया कि एक्स जो है वो कोई एलिमेंट है सेट ए का, तो एक्स बिलोंग्स टू ए लिख दिया। अब अगर एक्स कोई एलिमेंट सेट ए में है तो वो एक्स जो एलिमेंट है वो ए यूनियन बी में भी होगा। भाई अगर कोई ए में एलिमेंट है वन, तो ए यूनियन बी में क्या आएगा, जो ए में है वो भी, जो बी में है वो भी, जो कॉमन है वो एक बार, तो अगर ए में है तो ए यूनियन बी में भी होगा ही होगा, ठीक। अच्छा, A union B A intersection B के बराबर है, तो वो एलिमेंट अगर ए यूनियन बी में है और A union B A intersection B के बराबर है तो वो एलिमेंट ए इंटरसेक्शन बी में भी होगा। अच्छा, ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या है, दोनों में होगा भाई, ए इंटरसेक्शन बी, ठीक। अगर कोई एलिमेंट ए इंटरसेक्शन बी में है, इसमें है, ये ए है ये बी है, इसमें है, तो वो एलिमेंट इसमें भी है और वो एलिमेंट इसमें भी है, तो this implies कि वो एलिमेंट ए में भी है और वो एलिमेंट बी में भी है, ठीक है जी। अब जरा इस बात को ऐसे देखिए, ठीक, कोई एलिमेंट सेट ए में था, कोई एलिमेंट सेट ए में था, ठीक है, अब वही एलिमेंट पाया जा रहा है सेट बी में। सेट ए का हर एक एलिमेंट एक्स के जैसा था, ठीक है, अब वो हर एक एलिमेंट अब सेट बी के जैसा हो गया ना, सेट बी में पाया जा रहा है, तो अगर एक्स को बिलोंग कर, सेट ए को बिलोंग करने वाला कोई एलिमेंट अब जाके सेट बी को बिलोंग कर रहा है, ए का एलिमेंट सेट बी में पाया जा रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, this implies, साफ साफ पता लग रहा है क्या हो गया, ए सबसेट हो गया किसका, बी का, ए सबसेट हो गया किसका, बी का। भाई जो एलिमेंट एक्स क्या था, कोई एक एलिमेंट तो नहीं था, एक्स हर एक एलिमेंट के जैसा था ना, तो एक्स कोई भी एलिमेंट ए का, अब वो बिलोंग कर रहा है कोई भी एलिमेंट बी से, तो अगर ए का एलिमेंट बी में बिलोंग कर रहे हैं तो ए सबसेट हुआ ना बी का, तो ए सबसेट हो गया बी का, इससे ये पता लग गया। चलिए ठीक, इस बात को मैं हटा रहा हूं, अगर आपने <coughs> ये नहीं लिखा था तो आप बाद में या तो वीडियो पोस्ट करके लिख लीजिए, नहीं तो आप बाद में लिख लीजिएगा, ठीक। अच्छा दूसरी बात, जैसे हमने ए के एलिमेंट को बी में जो है वो पाया गया तो ए सबसेट हो गया बी का, ऐसे ही इसे उल्टा करके कर लेते हैं। मान लीजिए कोई एलिमेंट बी में है, अगर कोई एलिमेंट बी में है, इससे ये पता लग गया कि वो एलिमेंट ए यूनियन बी में है। अगर कोई एलिमेंट बी में है तो वो ए यूनियन बी में है, और अगर कोई एलिमेंट ए यूनियन बी में है तो वो ए इंटरसेक्शन बी में है, क्योंकि A union B A intersection B के बराबर है। और अगर कोई एलिमेंट ए इंटरसेक्शन बी में है तो वो एलिमेंट बी में भी है और वो एलिमेंट ए में भी है, और बी का कोई एलिमेंट अगर ए के हर एक एलिमेंट के जैसा पाया जा रहा है तो इससे यह पता लग गया कि बी सबसेट है ए का। और ये बात मैं आपको पहले बता चुका था, अगर ए सबसेट है बी का, let it be question number three and it be question number four. अगर ए सबसेट है बी का और बी सबसेट है ए का, दो सेट आपस में एक दूसरे के सबसेट है, ये बात तभी हो पाएगी फ्रॉम थर्ड एंड फोर्थ। ये बात साफ साफ जाहिर है, ये तभी हो पाएगा जब ए सेट किसके बराबर होगा, बी के। मैं सबसेट तेरा और तू सबसेट मेरा, ये तभी हो पाएगा जब हम दोनों ही इक्वल होंगे, ठीक है जी। ये आपको क्वेश्चन जो है वो आना चाहिए, ठीक है।